रविवार को नवरात्रि का प्रथम दिन है। इसी के साथ ही कल अयोध्या जनपद में चौवन पंडालों में मां दुर्गा विराजमान हो जाएंगी। केंद्रीय दुर्गा पूजा समिति के अध्यक्ष मनोज जायसवाल ने बताया कि अयोध्या शहर में अट्ठाईस दुर्गा प्रतिमा, अयोध्या धाम में नौ दुर्गा प्रतिमा और ग्रामीण क्षेत्रों में सत्रह दुर्गा प्रतिमाओं की स्थापना कल पंडालों में कर दी जाएगी। इसी के साथ मां दुर्गा की पूजा अर्चना भी शुरू हो जाएगी। अध्यक्ष मनोज जायसवाल ने बताया कि चौबीस अक्टूबर को मां दुर्गा की शोभा यात्रा जी आई सी मैदान से फतेहगंज चौराहा, सुभाष नगर चौक होते हुए सरयू के निर्मली कुंड जाएगी, जहां पर दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि फतेहगंज चौराहे पर ही राम बारात इकट्ठा होगी और कसाबबाड़ा रिकाबगंज होते हुए राम बारात चौक पहुंचेगी, जहां पर राजगद्दी और भारत मिलाप का आयोजन किया जाएगा। अध्यक्ष ने बताया कि मां दुर्गा पंडालों में इस बार भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा की झलक भी दिखाई देगी। इसके लिए व्यवस्था की जा रही है।
और दुर्गा पूजा में नवरात्र के कल प्रथम दिन से अट्ठाईस प्रतिमाएं आज फैजाबाद शहर में, नौ प्रतिमाएं अयोध्या नगर में और ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग सत्रह सौ प्रतिमाओं का अनावरण कल से शुरू हो जाएगा। बहुत ही अच्छे ढंग से जिला प्रशासन का भी सहयोग मिल रहा है और दुर्गा पूजा रामलीला का त्यौहार बहुत ही शानदार ढंग से यहाँ पर संपन्न होने जा रहा है।
शोभा यात्रा का निकाल
जी आई सी से हमारी शोभा यात्रा प्रभु श्री राम की तो निकलेगी उसी रास्ते से, जी आई सी से माँ दुर्गा की प्रतिमा निकलेगी चौबीस तारीख को सुबह ग्यारह बजे जी आई सी से फतेहगंज, फतेहगंज से चौक, चौक से रिकाबगंज, रिकाबगंज से शहादतगंज हनुमानगढ़ी होते हुए निर्मली कुंड को, इसी तरीके से फतेहगंज चौराहे पे राम बारात इकट्ठा होकर कुछ राम बिरातें जप्ती रोड से आएंगी, बाकी चौक से आएंगी, एकत्र होके फतेहगंज से कसाईबाड़ा रिकाबगंज होते हुए जाएंगी प्रभु श्री राम की बारातें।
राम मंदिर का निर्माण।
पंडाल है, रामलीला स्थल है, उन पे कुछ इस तरीके की व्यवस्था करेंगे कि वो जो है लगे आने वाले दर्शनार्थियों को कि हम अयोध्या में आए हैं और भगवान श्री राम जो पाँच सौ वर्षों के बाद विराजने वाले हैं और उसके लिए यहाँ की जनता पहले से ही स्वागत करने जा रही है।